NEET UG के प्रथम चरण में मिलेगी फ्री एग्जिट। नीट पीजी में अभ्यर्थी इस बार फ्री एग्जिट की सुविधा से महरूम रहे, पर यूजी में यह सुविधा बहाल रहेगी। एचएनबी चिकित्सा शिक्षा विश्वविद्यालय के अनुसार नीट यूजी स्टेट काउंसलिंग के प्रथम चरण में दो नवंबर को सीट आवंटित होगी, जबकि छः नवंबर तक अभ्यर्थी दाखिला ले सकेंगे। इस चरण में सीट छोड़ने पर अभ्यर्थियों को हर्जाना नहीं भरना होगा। दरअसल नीट काउंसलिंग में पंजीकरण कराने वाले छात्रों से धरोहर राशि जमा कराई जाती है। सरकारी मेडिकल कॉलेजों के लिए दस हज़ार, उत्तराखंड मूल के एस सी एस टी और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच हज़ार व निजी के लिए एक लाख रुपए धरोहर राशि है। प्रथम राउंड में छात्रों को फ्री एग्जिट की सुविधा दी जाती है, यानी पहले चरण में सीट आवंटित होने के बाद दाखिला लेकर या दाखिले से पहले सीट छोड़ने पर धरोहर राशि लौटने का लौटाने का नियम है। इसके बाद के चरण में यह सुविधा उन्हें नहीं मिलेगी। द्वितीय चरण या उसके बाद सीट छोड़ने पर धरोहर राशि जब्त कर ली जाएगी। तो आप ध्यान दें दोस्तों इस चीज़ के बारे में। चलते हैं दूसरी खबर में। PRD महिलाओं के लिए खुशखबरी है। PRD की महिलाएं कर्मियों को मिलेगा मातृत्व अवकाश। राज्य के विभिन्न विभागों में कार्यरत PRD की महिला कर्मचारियों को अब मातृत्व अवकाश की सुविधा मिलेगी। इसके साथ ही PRD जवानों की नियुक्ति से लेकर सेवानिवृत्ति की आयु और शैक्षिक योग्यता की शर्तों में भी बदलाव किया जाएगा। कैबिनेट मंत्री रेखा आर्या ने सोमवार को विधानसभा में युवा कल्याण एवं प्रांतीय रक्षक दल विभाग के अधिकारियों की बैठक ली। मंत्री ने अफसरों को PRD जवानों के लिए तय सेवा शर्तों में बदलाव कर उनमें सुधार करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि PRD जवानों को नौकरी के बेहतर अवसर देने के लिए अन्य अन्य विभागों में समायोजित करने की सुविधा देने, सेवानिवृत्ति पर एक मुश्त धनराशि देने व साल में तीन सौ दिन का रोजगार, PRD की भर्ती में शैक्षिक योग्यता आठवीं के स्थान पर दसवीं आयु सीमा अट्ठारह से तीस करने के लिए निर्देश दिए हैं। साथ ही सेवानिवृत्ति की आयु साठ साल करने करने सेवारत PRD कर्मी की मौत पर पुत्र या पत्नी को मृतक आश्रित के तौर पर नियुक्ति देने के लिए PRD एक्ट में बदलाव के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि इसके लिए कैबिनेट के लिए प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। कैबिनेट मंत्री रेखा आर्य ने कैबिनेट के लिए प्रस्ताव बनाने के लिए निर्देश दिए हैं। मंत्री ने PRD जवानों की सेवा शर्तों में भी बदलाव करने की निर्देश दिए हैं। दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताएं, और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को सिलेक्ट ऑल पर सेट करके, जिससे कि आपको मेरे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा। और इस वीडियो को शेयर कर दिए दोस्तों। धन्यवाद।